नमस्कार दोस्तों, MFU की पार्ट साला में एक पर फिर आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ अशोग कुमार और हम सीख रहे हैं Mutual Fund के Distributor Platform, तो दोस्तों अब तक हमने सीखा, कैसे MFU का हम साइन अप करें, साइन अप के लिए हमने बताया था, आपके पास दो अप्सन्स है, Online and Offline, जिसका Link मैंने पहले अपने वीडियो में दे चुका हूँ और आपको बता चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखा है, आप फ्रेसर हैं, नए हैं बिल्कुल, तो आप पहले वाले वीडियो पे जाएए, उससे आपको बहुत सारी Informations मिल जाएगी, और हम आगे करते हैं, आपने मेरे उमीद के अगॉर्डिंग साइन अप कर लिया होगा, और आपके पास आपका User ID और पाशवर्ड आ गया होगा, User ID पाशवर्ड आने के बाद, आपको सबसे पहले MFU की वेबसाइट पर जाना है, mfuonline.com और वहाँ पर अपने पाशवर्ड को reset कर लेन है, आपको अपना पाशवर्ड बना लेना है, एक बार जब आप पाशवर्ड बना लेंगे, उसके बाद सिर्फ फिर हमारा first step आजाता है, कि हम आगे काम कैसे करें, तो उस्त, mutual funds में जब काम करने जाते हैं, तो वहाँ पर जब भी हमारी first meeting होती है client के साथ, तो हम उससे अपना form भरते हैं, उसका कोई भी startup के लिए एक SIP या common applications लेते हैं, और काम start करते हैं, मैं क्या करता हूँ, उसी के साथ एक अपना common account form fill करा लेता हूँ, MFU का, जिससे कि उसके in future, कोई भी distribution से related, कोई भी अपने mutual funds से related काम करना हो, तो आपको बार बार उसके पास जाकर अपना expense बढ़ाना ना पड़े, simple आप phone पर और communication करके आप start कर लो, जिससे कि आपका time भी बचे और काम भी आगे बढ़े, so दोस्तों मैं आपको ले चलता हूँ, MFU की website पर जहां से हमें आगे का काम करना है, तो सबसे पहले हम चलते हैं web page, और web page हमें internet explorer का ही खोलना है, क्योंकि MFU internet explorer पे सबसे अच्छे तरीके से support क हम चलते हैं, MFU, पहले हम कोल लेते हैं, MFU India की website, जहां से हमें आगे क्या करना है, थोड़ा सा एक details आपको मिलेगा, ये MFU की website है, अब क्योंकि हमने अपना login ID create कर लिया है, तो आगे बढ़ने से पहले, हमें ये देखना है कि हमें करना कैसे है, सबसे पहले हमें can account generate करना है, तो can account generate करने के लिए हमारी पास दो option है, एक online options है, और दूसरा offline options है, क्योंकि दोस्त, मैं crunch की meeting करता हूँ, उससे बाते करता हूँ, और फिर उसको उसी समय can का परभूज कर देता हूँ, ताकि इन futures में आने वाली उससे की दिखते, और आपकी भी दिक्कते समाप्त हो ज के, इसलिए मैं उसी समय can का form fill up करवा लेता हूँ, shine up करवा लेता हूँ, तो can open करने के लिए, मैं आज physical की बात कर रहा हूँ, online का मैं next video पे discuss करेंगे, can open करने के लिए हम mfvindia.com पे जाएंगे, और वहाँ form segment में जाकर, हम देखेंगे की कौन सा forms है, so यहाँ पर can resistance form की आप की पेस पुल गया, यहाँ पर आप देखें यह वाला जो form है, regular form for individual investors, यहाँ पर आप इस form को download कर लेती है, इसका link मैंने आपको दिया हुआ है, और मीचे वीडियो में भी show कर दूँगा, तो यह आपका form खुल जाएगा, इसके साथ एक चीज़ और करना है आपको, दूसरा forms, आपको यह print करना है, pay is mandate form, pay is mandate form क्या होता है, वो भी मैं आपको पता देता हूँ, जब एक बार आपका काइन account और pay is mandate complete हो जाता है, जिससे यह bank mandate है, जिससे कि एक बार उसका mandate complete हो जाने के बाद, आप उसके बाद कोई भी transactions, जो भी आप limit show करते हैं, set करते हैं, उसके बीच में आप कर सकते हैं, per day का, so आपको दो काम करना है, पहला आपको individual forms, और दूसरा, pay is mandate forms, यह दोनों आपको आपके साथ print करके रखिए, और client के पास first meeting में जाकर sign off कर लेजिए, sign off कराने के बाद, आप अपने office आईए, और फिर आप login किजिए, mfuonline.com, mfuonline.com यह आपका platform है, जहां से आप login करने के बाद, अपने client का kyan account खोल सकते हैं, अब kyan account कैसे खोलना है, मैं आपको login करके दिखाता हूँ, और आगे एक live कोशिस करते हैं, कि आपको मैं help कर सकूँ, तो यह page खुल गया हमारा, एक बार दुबारा देखिए, हमने login किया, तो यह एक page आया, जो के वाल informatic page है, यहां पर आपको continue to portal करना है, continue to portal करने के बाद, यह page आपके सामनी आजाएगा, यह आपका distributor page है, यहां से आप सारी transactions कर सकते हैं, तो आज हम केवल kyan account खोलने की बात कर रहे हैं, तो हम यहां पर आएंगे registration पे, registration पे आने के बाद, हमारे पास तीन चार options दिख रहे हैं, पहला है KYC non-individual, अगर किसी company के लिए आप खोलना चाहते हैं, और उसका KYC करना चाहते हैं, यह select करेंगे, KYC non-individual, can non-individual, अगर किसी company का आपको can खोलना है, तो इस column को select करेंगे, आपको, अगर आपने कोई e-can, यानि online आपने किसी को can बेजा है, accept करने के लिए, तो आपको यह करना है, ठीक है, और हम आज बात करना है physical की, तो physical का main है can individuals, हम यहाँ पर select कर लेते हैं, can individuals, can individuals select किया, तो हमारे पास आ गया, holding type, investor category, residential, status, holding type में आपको चूज करना है कि आपने clients दे जो बात करी है, या client को जो आप दे रहे हैं, उप किस type का client है, आपको, उनको individual देना है, joint देना है, या anyone or survivor देना है, अगर आप anyone or survivor देना है, अगर आप anyone or survivor देंगे, तो फिर आपको, जितने उसमें holder से, उनके details फिल करने होंगे, अगर आप joint दे रहे हैं, तो joint के आपको details फिल करने होंगे, अगर आप single दे रहे हैं, तो आपको singles का detail फिल करना होगा, तो चलिए, आज मैं आपको live पर single की बात कर रहा हूँ, क्योंको मैं single account open कर रहा हूँ, तो हमने select किया single, investor category, हमने choose कर लिया individual, minor and sole proprietor, individuals जो आपने single के सिक आप खोल रहे हैं, minor अगर उसके बच्चे का account खोल रहे है, sole proprietor अगर company के लिए आप account खोल रहे है, और तीसरा है residential status, उसमें आपको choose करना है, उसका residential status क्या है, वो Indian है, NRI है, NRO है, foreign national है, P.I.U. है, तो मैं आज खोल रहा हूँ, residence individual का, इसलिए हमने select किया, residence individual, यहाँ पर मेरे holder का pen number है, जो मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ, आप भी अगर live काम कर रहे हैं, तो आप भी ऐसा खर सकते हैं, और आप उसलिए account खोल सकते हैं, मैंने pen number डाल दिया, फिर इसके बाद उनका नाम डाल देता हूँ, याद रहे ही, यह बिल्कुल correct डालिएगा, जो आपके form पर लिखा है, या जो उसके document में लिखा है, नए तो फिर आपको बाद में थोड़ी सी परसानी होगी, आपको cancel करना पड़ेगा, और cancel करना भी असान है, कोई मस्किल नहीं है, यहाँ पर नाम डाल दिया, और उनका date of birth डाल दिया, जो हमारे पास available है document में, और finally remarks को छोड़ कुछ लिखने की जरूत नहीं है, और यहाँ पर आपने submit कर दिया, once you submit button आपके तुरंत पास आजाता है, एक can number, और इस can number को आप चाहें तो लिख सकते हैं, और नहीं भी लिखेंगा, क्योंकि आपके पास यह हमेशा available मिलने वाला है, तो मैंने इस can को ok किया, और आगे करते हैं, तो हमारे पास next page आयाता है, जो उस individuals की details है, अगर उसका KYC ok है, तो आपके पास सामने आ जाएगा, उसकी पुरी details, उसका address, आप यहाँ पर देख सकते हैं, उनका, यहाँ पर देख सकते हैं, उनका, यहाँ पर देखिए मैं मौस से आपको लिगेट करता हूँ, इ आगे हमारे को contact details update करना है, तो दोस्तों contact details update करना बहुत जरूरी है, इसके बिना आप पाक्यान, आगे process नहीं होगा, क्योंकि जो भी आप transactions करेंगे, वो इस address से, इस number से communicate होगा, आपके client के पास, और client उसको yes या no करेगा, तो सबसे पहले, आपको यहाँ पर जो compulsory fields है, mobile number and email id, तो compulsory fields में हमें muster डालना, तिसलिए मैं अपने client का mobile number fill कर देता हूँ, और अगर आपके पास, उसके पास दूसरा mobile है, अभी डालना चाहता है, तो भी डाल दीजी, तीसरा, यहाँ पर उसका email id डालना है, अपने client का, तो अपने client का, आप email id डाल दीजी, अपने email id डाल दिया, और उसके आगे बढ़ते हैं, email id डालने के बाद, अगर कोई और email id अल्टरनेट है, तो भी डाल दीजी, और इसको save कर दीजी, यहाँ पर आपको अपने earn डालना है, जिससे आप business कर रहे हैं, और उसमें आपको अपना EUIN डालना है, EUIN डालना जरूरी है, क्योंकि यह company आपको इसी से आपके commissions distribute करती है, और फिर हमने अपना earn डाला, even number और save कर दिया, आगे हमारे पास आ जाता है depository details, depository details अगर कोई client चाहता है, एक मेरा dp id आप add किजे तो आप डालिए, otherwise कोई जरूरत नहीं है, तो इसको मैं blank short देता हूँ, उसके बाद हमारे पास जो सबसे important point है bank detail, एक client अपना जितना भी bank id आड करना चाहता है, जितने जब भी जिस bank से transactions करना चाहे, कर सकता है, ठीक है, लेकिन उसमें एक bank आपका default bank होगा, जो जब भी वो withdrawal करेगा, तो उस default bank में ही उसका पैसा आएगा, तो दोस्तों मैंने account number डाल दिया, और यहाँ पर MICR डाला, MICR डालते हैं उस bank के सारी details आ गई, यहाँ पर मैंने इसको default रखा है, तो default और यहाँ पर आपको bank proof select करना है, client ने क्या आपको bank proof दिया है, most of the case में client check देता है, check पर आपको यह देखना है, कि उसका नाम लिखा हुआ है, कि नाम printed check अगर है, तो accepted है, और नाम printed check नहीं है, तो उस case में आपको या तो bank का passbook की fast page, then last updated page लेना है, अगर व वो नहीं है, तो आपका bank account statement लेना है, जिसमें उसकी details आ रही हो, मेरे client ने bank statement दिया है, तो मैंने bank statement select कर लिया, और इसको मैंने यहाँ पर add कर दिया, bank add करते हैं, हमारे पास आगया record search successfully, अब हम आगे बढ़ते हैं, और यहाँ पर आता है no money details, तो अगर आप no money नहीं डालना यहाँ पर click कर दिजिए, और डालना चाहते हैं, तो add कि जिए, मेरे client ने nominee को डालने के लिए बुला है, most of the case आपको nominee डालना ही चाहिए, तो यहाँ पर आप nominee डाल देते हैं, और मैंने भी अपने client का nominee यहाँ पर fill कर दिया, relations आपको दिखाना है, तो relations आपने दिखा दिया, और percentage क्या रखना है, आप add कर दिखे है, और save इसको close कर दिखे है, close करते ही यह आपके पास returns आगया, nominee का, right, अब आपके पास additional kyc retails, kyc retails को आपको upload करना है, उसकी annual income क्या है, annual income आपने डाल दिया, source of wealth, कहाँ से कमा रहा है पैसा, उसके बाद type of address given at kra, यह important है, जो आपके documents में आपने फिजिकल में भरा हुआ है, उसलिए आप इसको ज़रूर सेलग किजी, residential और pp not applicable, यह करकर आप save कर दिजी, save करने के बाद यह updated हो गया, अब आपका चौता question साता है, place of birth, तो place of birth आपको जहां का भी है, आप अपने client का यहां पर आपको country, फिर citizen से, फिर nationality और tax residency other than India, अगर yes है तो yes किजी, फिर yes करेंगे, आपको पूरी details करने ही पड़ेगी, अगर no है तो no किजी और save कर दिजी, मेरे client में no है, इसलिए मैंने no किया और save कर दिया, आगे बढ़ते हैं, इसके बाद यहां पर है common details alert mode, email से alert आते हैं, SMS से, तो आपने select both रखिए, उसके बाद settlement dispatch mode, आप both कर दिजी, और यहां पर save कर दिजी, आपने यह आपका common details, common account number, common details save हो गया, अब आपकी पास नीचे आता है submit to pause, अब submit to pause, करेंगे तो आपकी पास यह आजाएगा scanned image not attached to the can, तो आप इसको okay किजी, मतलब हमने scan नहीं किया है document का, तो सबसे पहरे document हम scan करते हैं, इसको scan करने के दो तरीके हैं, पहला आप scan करके TIF format में अपने desktop पर रख लेजे, या direct भी आप scan करते हैं, तो चलिए हम menu में जाते हैं, यह आप menu option देख रहे हैं, यहाँ पर click किजी, और यहाँ पर जो menu options में scan है, scan पर click कर देते हैं, scan पर click करने के बाद हमारे पास आजाता है, scan transactions, अगर आप transactions कोई कर रहे हैं, तो यहाँ से scan होगा, transactions scan book आपने जितने भी transactions किये हुए, scan करके हो आपको यहाँ दिखेगा, अब हम क्योंकि physical registration कर रहे हैं, तो scan registration पर जाते हैं, दोस्तों आपको यह थोड़ा सा process lengthy लगता होगा लेकिन यह बहुत ही असान है, एक बार जब आप कर लेंगे इसके बाद आपके client से सालो सालो का relations बहुत ही असान हो जाएगा, और आप easily कर पाएंगे, so हम scan registration प्रिक करते हैं और मैं इसके साथ scan करता हूँ आपके साथ live अपने scanner से, so यहाँ पर हम pages अभी कुछ नहीं है, हमें क्या करना है scan, हम scan individuals से ले रहे हैं, अगर KYC ले रहे हैं तो आपको select करना है, scan and upload, अब यहाँ पर हमेरे पास बना हुआ scanner, फिर यहाँ पर desk view, फिर यहाँ पर save to desk, और यहाँ load from desk, अगर हमने पहले से scan किया हुआ है, तो यहाँ पर click करके load from desk कर लेंगे, जैसे मैं यहाँ पर click करूँगा, तो हमेरे पास आजाएगा, हमें कहां से load करना है, ठीक है, अब अगर आप यह है scan, तो हम scan करते हैं, चले द और यहाँ पर हमें desktop view आगया, हमने scan करने के लिए this को order किया, और ok कर दिया, so हमारा scanning start हो गया है, और हम wait करते हैं scanning के लिए, ok friends, so मेरा scanning यहाँ पर complete हो गया है, दिखा रहा है, application scan with 200 dpi resolutions, यह याद रखिए, अगर आप किसी दूसरे, कोई भी a scanner से scan करते हैं, तो उसका dpi 200 होना चाहिए, 200 minimum है, और format आपका tiff format होना चाहिए, tiff format and 200 dpi resolutions में होना चाहिए, तो यहाँ पर हमारा scanning complete हो गया है, हमने ok कर दिया, यहाँ पर अब देख सकते हैं कि हमारे पास यह scan की 8 phase है, और आटो का auto phase scan हो चुका है, अब हम यहाँ पर देख लेते हैं, first phase, first phase में आप, हम देखते हैं कि यह हमारा page form है, page form में आप देखिए, मैंने सब से उपर लिखा अपना arn number, फिर eyn number, ok, eyn number लिखन के बाद हम आगे बढ़ते हैं, उसमें unit holder का नाम, नाम लिख दिया, फिर उसके बाद हमने उसका bank का details जो उसने provide किया था, जिसमें आज का data आपने डाल दिया, इसका semi account है, current account है, जो भी account है, उसको select किया, उसका account number डाल दिया, कौन सा bank है डाला, IFSE क्या है, MICR क्या है, और यह मैं target रखता हूँ कि एक client को, कि इसका per day की limit 5 lakh रुपिस में डालता हूँ, आपकी जो मजी आप 1 lakh, 5 lakh, 10 lakh, 1 crore, जो भी आपका डाला है, आप client से discuss करके आप डाल सकती, इस limit में आप उस दिन, किसी एक दिन में 5 lakh की transactions आप कर सकते हैं, यह एक बार bank approve कर देगा, तो मैंने यहाँ पर limit रखता है, 5 lakh रुपिस, उसके बाद उसका mobile number, उसकी email id, client ने sign किया है, और इसको scan करके, हमने यहाँ पर लगा दिया, फिर हमने यहाँ पर, यह आपको create ध्यान रखना है, जिस date से start किया है, वो कर लिजे, और नीचे until cancel पर select किसी, यहाँ पर कोई date particular मत रखिए, क्योंकि until cancel करेंगे, तो यह तब तक applicable होगा, जब तक client इस account को बंद नहीं करता, या इसको, pays को cancel नहीं करता, तो हमने वो complete कर लिया, आगे उसके बाद, यहाँ पर date डाला, और client का signature कराया, तो यह हमारा हो गया, pays, हम pays कैसे भरते हैं, उसको मैंने आपको यहाँ पर दिखा जाजिया, कि pays कैसे भरा हुआ है, उसके बाद, हमारा common application form, जो हम बात कर रहे थे, common application form कैसे भरा जाएगा, तो common application form हम देख लेते हैं, यह उसका bank passbook है, ठीक है, अब हम common application form देख लेते हैं, यह हमारा common application form, तो again common application form पर आपका उपर ARN number, फिर UIN number, यह हमने can generate किया था, तो यह कैन का number आ गया था, तो हमने can number डाल दिया, उसके बाद, क्योंकि मैंने mode of holding single रखा था, तो single पर click किया, residency status, उसका individual, individual कर दिया, यहाँ पर residence India कर दिया, उसके बाद, उसका date of word डाल दिया, यहाँ date of word डालने में आपको ध्यान देना होगा, DD, फिर उसके बाद, मंत के 3 डिजि डाले, client का नाम डाले, अगर client minor में करना चाहता है, तो फिर आपको, यह guardian details, second order, third order, जो आप form देखेंगे, normal आपके forms है, जो, AMC के forms होते हैं, उसका एक details है, फिर आपका address हो गया, और यह उसका email ID हो गया, जो हमने आगे update किया था, उसके बाद, यह first page हो गया, second page बहुत ही अ बरने में कोई time नहीं लगता, और यह एक बार भरने के बाद आपके पूरे life उसके form भरने का tension खतम हो जाता है, जब तो बैंक चेंज करता, तो यहाँ पर आपका bank details आपने डाल दिया, और इसके रीचे कुछ भी नहीं भरना है, जितने banks डालना चाहें, वो bank डाल सकता है, वो आप fill up कर सकते हैं, बड़ सब bank के details आपको लगाने पड़ेंगे, उसका तीसरा page है, जहाँ पर आपको नोमनी का retail डालना है, और additional KYC details जो हमने KYC can में भरा था, वो डालना है, जैसे इसके income कितनी हो गए, उसका income कहां से है, business से है, या salaries है, यहाँ पर हमने add किया, उसका type of KYRA क्या है, residential है, या NRI है, whatever, वो आप fill किजिए, और यह हो गया form complete, fourth phase पर हम उसका देख लेते हैं, fourth phase, जो सबसे last phase है, और इसमें, उस client का हमें देखना है, place of birth, कहा है, place of birth डाल दिया, country of birth, country of citizenship, country of nationality, और अगर वो दूसरे country का भी citizenship रखता है, तो yes या no, पर आपको tick लगा करना है, अगर yes करते हैं, तो आपको detail डालना है, no तो कुछ भी नहीं करना है, और last में, आपको client का sign लेना है, जो client ने sign कर दिया, अब यह page आपके पास available हो गया है, अब हमने यह सारा चीज scan कर लिया, और हमारे system पर यह scan होने के बाद, अब आपको यह bottom देखे, जिस पर ल याद रहे, तो मैंने लिख दिया, और ok करती है, यह अब आपने जो can fill up किया था, उसका image यहाँ पर server पे upload हो रहा है, दोस्तों scanning complete हो गया, और system पे save हो गया है, so मैं अब चलता हूँ दुबारा main menu में home पर, और home पर देखते हैं, यहाँ पर आपका can 3, 3 can आपकी पास, मतलब मेरे system में pending देख रहा है, जिसको upload करना है, so मैं यहाँ select कर लेता हूँ, 3 पर click करता हूँ, तो हमारे पास यह आजाते हैं details, so दोस्त हम आज can बना रहे थे, रविंदर कुमार का, यह रविंदर कुमार का status यहाँ पर देख रहा है status pending, और यहाँ पर देखिए, 3 options है, यह attach करना है, attach पर click किया, attach पर click करते ही, जो हमने form scan किया है, उसकी details यहाँ पर सामने आयाता है, यह details और हमने जो remarks में डाला था, जाकि हमने पता चले कि मैंने किसका किया है, वो इस attach के लिए image reference number पर click कर लेते हैं, image reference number पर click करते ही, हमारे पास आजाता है image attach successful गी, ok किया, ok करते ह हमारे client का जो हमने details fill किया है, वो दुबारा एक बर सामने आयाता है, हम इसे, आप इसे verify कर लेजी, कि जो details आपके पास है, वो exact है, यह दुबारा एक verify करने का मुखा दे रहा है, क्योंकि इसके बाद submit कर लेंगे, तो आप इसको change नहीं कर सकते, यह फिर आपको MFU से ही change कर हो आना पड़ेगा, वहाँ पर आपको mail communication या बात करके complete कराना पड़ेगा, यह complete हो गया, और जो हमारा सबसे last button है, submit to pause, submit to pause किया, तो यहाँ पर आगया scan signature image not attached to the can, मैदलब जो हमने scan किया है, वो image इसके सांथ attached नहीं हुआ है, यह image attached नहीं हुआ है, तो हमारे पास option है, कई इसके बार automatic attached हो जाता है, जब आपका signature match हो जाता है, तो इसमें signature आपके system में उठाया नहीं है, बार-बार जो fail का message आ रहा था, तो इसलिए अब हमारे पास यहाँ पर देखे एक bracket बना हुआ है, जिसको expand का wording दिया हुआ हुआ है, तो यहाँ पर आप click कर लेंचे expand, तो मैंन यहाँ पर जो option है, edit करना है, क्योंकि हमें signature है, signature कोई system नहीं उठाया है, तो इसलिए हम signature को उठाएंगे, कैसे उठाएंगे, यहाँ पर हम देखते हैं, अब हमारे पास इसके signatures, जहां से भी आप उठाना चाहिए, मेरे पास form 5 में इसका signature, form 6 में, page 6 पे हमारे पास इसका signature है, तोड़ा सा घंका है, जहां से हम copy कर सकते हैं, तो मैं नीचे आता हूँ, और इनकी page 6 की copy, वो जैसे यह हमारे signature है, 6 पे, 6 पे नहीं है, तो हमारे पास signature है, सबसे last वाले page पे signature है, जहां पर हमें signature दिखने की मिलेगा, तो यह signature है, तो इस signature को copy करने के लिए हमें क्या करना है, आपके mouse को, और control बटन को, mouse और control बटन एक साथ दबाईए, और इसको ऐसे करके copy कर लिए, यह कर लिया आपने, और सबसे उपर, जो आपका, यहां देखें, तीन बटन देख रहा है, crop signature, यहां पर upload signature, और यहां पर clear signature, clear select, अगर आपने select clear यह गलत हो रहा है, तो clear कर सकते हैं, यहां पर upload करना है, तो ह यहां से, आप crop sign करेंगे, तो आपका, जो आपने signature किया है, वो यहां पर लिख जाएगा, कि यह signatures, आपने crop किया है, अब इसको आप यहां पर upload sign करतेजी, upload sign करते ही, यह crop signature uploaded successfully, का message आप इसको ok कर दीजी, और इसको बंद कर दीजी, अब बंद करने के बाद, यहां पर आपक के पास, सबसे last column पे चले जाएए, submit to post, और submit to post कीजिए, आपका request है, वो submit हो चुका है, पॉस में, आपको कुछ भी नहीं करना है, आपने जो can के documents आपके पास, आपने customer से sign करा के रखे दे, वो इसको निक अच्छे तरीके से एक file बनाएए, और इसमें पंच कर दीजी, इ आपका can अब generate हो चुका है, और यह submit हो चुका है, आज क्योंकि Sunday है, तो यह can आज अप्रूब नहीं होगा, तो यह Monday को अप्रूब हो जाएगा, और Monday के बाद आप इसमें कभी भी कोई भी transactions कर सकते हैं, अब हम देख लेते हैं, उसके can का, है, तो आपने क्लिक किया, और यह can श्रेटर दिख लाए, submit to pause, जैसे ही approved होगा, यहाँ पे लिखा आजाएगा, और उसके बाद, आप यह can number, जो है, इस can number से, आप कोई भी transactions कर सकते हैं, तो दोस्तों, मुझे आशा है कि आप को MFU के distributor platform का use करेंगे, और अपने business को सही तरीके से features में growth देंगे, और आपके expenses को काम करेंगे, तो इसी आशा के साथ, आपका मैं एक बार फिर से, श्वागत करता हूँ, और common account number generate करने में कोई भी आपको दिक्कते आ रही हैं, तो मेरे personal number, personal whatsapp पे, personal telegram पे, आप मुझे पूछ सकते हैं, बात कर सक देखते हैं, और इसी के साथ हम फिर आपको मिलते हैं, दुबारा कैन की दूसरे platform, दूसरे transactions पे की आगे कैसे करेंगे, तब तक आप वो देखते रही है, और कोई problems आये, तो मुझे जरूर लेखिए, thanks you, thank you, thanks for watching.